हेलो स्टुडेंट एंड वेल्कम बैक टो माई यूटूब चैनल लाट्स डिस्कस तो आज हम पढ़ेंगे क्लास 9 सब्जेक्ट साइंस एंड वक्षिट नंबर 62 जो की आपका 2 दिसंबर 2020 के लिए है तो आज हमें पढ़ना स्ट्रक्चर ओफ दा एटम अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए उसके सबस्क्राइब कीजिए और वैल ऐकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको लैटेस्ट नोटेजिकेशन मिलता रही है ओके फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं जैसे कि हमें पता है जो बोर्ट मोडल से हमने पढ़ा है जो इलक्टोन डिवॉल्फ ते एराउंड दा निकुलियस वो क्या होता है डिस्करेट और विट जो एटम होता है जैसे यह प्रोटोन और यहां पर निट्रोन है तो इसके चारोड क्या करता है इलक्टोन चक्करकार ठीक है के इल एम इन सेल में ठीक है इसमें दो होता है इसमें आठ होता है इसमें अठारा होता है इसमें थर्टी टू होता है सो दर आउटर्मोंस्ट और्विट इस काल तौट वैलेंस और्विट और सेल बैलेंस सेल कहलाता आउटर्मोंस्ट और वीट में जो लास्ट में जो थाद अब देखे, and the electron present in the, it is, it are known as the valence electron, और जब उसके अंदर electron होते, जैसे sodium है, sodium का परमानों सुनक्या कितना होता है, 11 होते है, इसको लिखते है, 281, ठीक है, इसके लास्ट सेल में कितने, बन इलेक्टोन है, ठीक है, अब देखे तो, the distributions of electrons of an atom in different cells orbit as for their capacity, availability, वो कहलाते है electronic configurations when an atom gain or lose any electron in both the conditions that is called ion यानि कि वो positive है तो cation होगा और negative है तो nion होगा ये cation होगा cation का spelling ऐसे होता है और ये है nion a-n-i-o-n-i-n right I hope आपको समझ में आ रहा होगा during this process only the number of electron in an atom gets the change but number of the proton in that are remain unchanged मतलब सिर्फ इलेक्टोन चेंज होता proton नहीं चेंज होता ठीक है ये आपको याद रखना है the electronic configuration of sodium 281 but when it loses one electron from the sodium of electronic configuration below 28 atom react with the atom of the electron by sharing, gaining or losing electron to the end achieve an octet in the outermost cell the number of the electrons that are shared or the gate transfer from one atom to another in orbit to have an octet or 8 electrons in there the valency cell is known as the valency यानि combining capacity of that element अब चली इसमें हमें valency क्या होता इसे हमें समझना परेगा detail में निटेल में valency क्या है the maximum number of electron that can be accommodated in outermost cell valency मतला outermost cell अज़े जो electron होता है that is valency कैला ठीक है if an atom has 8 electron 8 valency orbit है then there there the combining the capacity or valency will be 0 यह सब शारा इनोट गैसे यानि आकिरी गैसे बहुत कम आत्रा में यह एट्मोस्पेर में पाए जाता ठीक है अब आप देख़ा रहे हैं यहां प्रेंट से बताई जो गवैलेंसी को कल्कुलेट किया जाता था फस्ट वराइट देख्टोनिक अन्फिगरेशन अब यह एक्टोनिक अन्फिगरेशन लिखना इसका ठीक है फिर उसके अदाब का सकेट इफ देख्टोनिक अडिख देख्टोनिक अन्फिगरेशन लिखनार इसका ठीक है सूर्यम का electronic atomic number 11 होता दो आट 1 होता इसका वालेंसी बन होता जैसे magnesium का 12 होता दो आट 2 होता इसका वालेंसी 2 हो गया जिसे fluorine का fluorine का क्या होता fluorine का atomic no 9 है यह electronic calculation 27 है वालेंसी 7 हो गया इसका 1 हो जाएगा ठीक है योंकि एक इसी गेंड करने आपड़ेगा नियोन का भी यह 0 हो जाएगा क्योंकि दो आट-दस हो गया कारवन का यह 4 हो जाएगा तो इसी तरह इस questions में जो given है इसे हम अंसर में देखते हैं लिए class 9th worksit number 62 अब question number first देखते है what is valency the number of electron that are shared or get transferred to the form the octave or 8 electron in autonomous cell of an atom is called valency next है आपका what is what will be the maximum number of electron present in k l m n on orbit the maximum number of electron present in k में 2 होता है l में 8 होता m में 18 होता n में 32 होता है ठीक है उसकाद आप देखे write the electronic configuration of carbon and sodium and also write their valency sodium का 2 8 होता है अभी वहां लिखा हुआ भी था भी मैंने आपको बता है और valency 1 होता है carbon का 2 4 होता है या इसका valency 4 होता है okay friends 4 होता है अब देखे next है the atomic number of the lithium boron and the sulfur element are 3 5 and 16 respectively what will be their valency तो valency 1 होगा इसका 3 होगा इसका 2 होगा sulfur का right I hope आपको यह समझ में आयागा अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो का आप like कर सकते हैं और हमारे channel को subscribe कर सकते हैं ताकि आपको latest notification मिलता रहे thank you thanks a lot for watching comment करना न भूले ताकि मुझे उससे motivation मिलता और मैं आपको और जितना जल्दी हो सगे वाक्सिट साल करके provide करता रहो okay friends thanks thanks a lot कर दो